कुछ नहीं चर्चा होगा, सब अपना अपना बंडी सिया करके आए हैं, ढाक के तीन पात परिणाम होगा, Litti-Chokha खा करके आम मालदा खा करके सब जाएंगे अपने अपने घर।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कल एक बड़ी बैठक विपक्षी नेताओं की होने वाली। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती के साथ साथ अरविंद केजरीवाल और कई बड़े नेता बिहार आएंगे और बड़ी बैठक चलेगी। कल तेजस्वी यादव ने भी कह दिया है कि मोदी जी को जाना है, क्या उनकी बपौती है। हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी के फायर ब्रांड विधायक Hari Bhushan Thakur bachol है। कल तेजस्वी यादव ने भी कह दिया कि क्या ये मोदी जी का बपौती है क्या? जनता ने मन बना लिया है, जाना तो तय है।
अच्छा, तो समय का इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन आज की तारीख में उनको एक को एमपी नहीं है, इसलिए उनको कोई राइट नहीं है जो मोदी जी को वो ललकारे हैं। ललकारते हैं तो इसको क्या कहिएगा आप? एक भी एमपी है उनको, दो सौ बहत्तर एमपी वाला प्रधानमंत्री बनेगा ना। आ ये जो मीटिंग हो रहा है ठगबंधन का, आ करप्ट लोगों का जो जमावड़ा हो रहा है, उसमें केजरीवाल जी का अपना एजेंडा है, ममता बनर्जी जी का अपना एजेंडा है, अखिलेश यादव जी का अपना एजेंडा है, नीतीश जी का अपना एजेंडा है। पहले एजेंडा तो क्लियर करें, किस बात पर बैठक कर रहे हैं। और आज जयप्रकाश नारायण जी की, लोहिया जी की, जननायक कर्पूरी ठाकुर जी की आत्मा रोती होगी, जिस कांग्रेस के आपातकाल के जेल जाने और लाठी खा करके जो लोग नेता बने, कांग्रेस के गोद में बैठ गए हैं। आज तो पोस्टरों लग गया ना,
ठग्स ऑफ इंडिया का पोस्टर बड़ा सा लगा है।
नहीं नहीं, ये भी पोस्टर लगा है कि नीतीश कुमार से सावधान, देश का प्रधानमंत्री केजरीवाल होगा।
जी,
तो अंतर विरोधों से घिरा हुआ ये ठगबंधन है। ये, ये लोग समझ क्या रहे हैं अपने आप को? ये पब्लिक नहीं समझ रही है। ये ठग करके जो बिहार में जनादेश का अपमान करके हो गए हैं, संपूर्ण देश वैसा ही है। आने दीजिए समय, पता चल जाएगा कितने पानी में है।
तो क्या लगता है ये विपक्षी नेताओं की जो बैठक हो रही है, इस बैठक में क्या चर्चा होगा? बीजेपी कह रही है कि नेता तो पता ही नहीं है कि कौन है,
कुछ नहीं चर्चा होगा, सब अपना अपना बंडी सिया करके आए हैं, ढाक के तीन पात परिणाम होगा, Litti-Chokha खा करके आम मालदा खा करके सब जाएंगे अपने अपने घर।
सिर्फ Litti-Chokha पे ही चर्चा होगा।
हाँ, और क्या होगा? क्या एजेंडा है? क्या एजेंडा है बोलिए ना। ममता बनर्जी बोली ना कि सीपीएम के साथ रहेगी कांग्रेस तो हम साथ नहीं देंगे। केजरीवाल जी बोले हैं ना जो पहले हमको अध्यादेश का साथ दीजिए।
जी,
अखिलेश जी बोल रहे हैं ना कि समाजवादियों के नेतृत्व में आइए। नीतीश कुमार जी अलगे डफली बजा रहे हैं। ये कहीं कुछ नहीं है। ये लोगों को ठगने के सिवा और अपने आत्मसंतुष्टि के सिवा ये कुछ नहीं है।
हम के संरक्षक जीतन राम मांझी कल एनडीए में शामिल हो गए अपनी पार्टी के साथ। क्या लगता है बीजेपी किस तरीके से इस चीज़ को देख रही है? क्योंकि जेडीयू आरजेडी वाले कह रहे हैं कि हम तो जानते ही थे, पहले से कनेक्शन भिड़ा हुआ था उनका।
हाँ, तो जानते थे तब अंगूर खट्टा है। देखिए, हम विचारधारा की पार्टी हैं। हम इस राष्ट्रवाद के महायज्ञ में जो भी हमारे साथ आएंगे, और जीतन राम मांझी जी एक बड़े चेहरे हैं दलित के बिहार में, उनका हृदय की गहराइयों से स्वागत है। वो राष्ट्र निर्माण में हम लोग के साथ आए हैं, अनंत अनंत शुभकामना है। और बिहार में एनडीए मजबूत हुआ है और 40 की 40 सीट हम जीतेंगे।
आप कह रहे हैं कि विचारधारा की पार्टी है बीजेपी, मगर Mahagathbandhan के लोग कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम को लड़वाते हैं बीजेपी वाले।
यही तो समझ नहीं है, हिंदू मुस्लिम के नाम पर देश विभाजन हुआ।
जी।
जिस अति पिछड़ा की बात करते हैं, अभी टेक्निकल कॉलेज में प्रोफेसर के 11 सीट निकला है, 4 मुसलमान का भर्ती हो गया, और धर्म के नाम पर आरक्षण नहीं है इस देश में। वोट बैंक की राजनीति के तहत एक बार देश का विभाजन ये लोग कर दिए। अब पुनः अररिया, किशनगंज, कटिहार, दरभंगा, मधुबनी के अल्पसंख्यक गांवों का यहाँ पटना में जाकर के देख लीजिए ना, सब्जी बाग में किस तरह हिंदू रहता है, फुलवारी शरीफ में किस तरह पीएफआई का मॉडल पकड़ाया है। इन लोगों का एजेंडा कुछ है, परिवारवाद, वंशवाद और लूट के सिवा। ये लोग तो बोलेंगे ही। हिंदू मुस्लिम पर देश का विभाजन हुआ और आज भी वो मुद्दा है। आज भी हिंदू मुस्लिम के नाम पर क्या क्या हो रहा है गांव में जाकर के देखिए। हजारों एकड़ जमीन गरीबों को न दे करके लैंड जिहाद के नाम पर कब्रिस्तान में घेरवा दिए हैं और अपने आप को धर्मनिरपेक्ष कहते हैं नीतीश कुमार जी। आने दीजिए समय, पब्लिक सब देख रही है।
देखिए, तो Litti-Chokha पे चर्चा होगा, खाएंगे और चले जाएंगे, ऐसा बीजेपी कह रही है। बीजेपी प्रदेश कार्यालय के बाहर एक बड़ा सा पोस्टर लग गया ठग्स ऑफ इंडिया का। अब देखना है कि जिस तरीके से बीजेपी Mahagathbandhan सरकार पर हमलावर है, तो विपक्षी नेताओं की जब बैठक होगी तो चर्चा किस पर होगी। तेजस्वी यादव ने भी कल नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा है। बीजेपी ने भी आज उसका जवाब बखूबी से दे दिया। इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द live cities को सब्सक्राइब कर लिए। साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को फॉलो करना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।